राधे राधे। आप सब लोगों का बहुत बहुत स्वागत है Astro Hemant पर। आज हम जुड़े हैं सरिता प्रभाकर मैम के साथ फिर से हनुमान चालीसा के साथ। राधे राधे मैम।
राधे राधे मैम, राधे राधे सभी को।
सभी को राधे राधे। तो मैम एक बार सबका स्वागत करते हैं, एक बार राधे राधे करते हैं, फिर आज की क्लास के बारे में डिस्कशन करते हैं। जी
जी बिल्कुल।
Radhe Radhe to all.
Radhe Radhe madam.
Radhe Radhe ma'am, Radhe Radhe.
Radhe Radhe ma'am.
Radhe Radhe madam.
Radhe Radhe ma'am.
Radhe Radhe.
Radhe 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 Radhe.
Radhe Radhe ma'am.
Ma'am unmute कीजिए प्लीज। तो एक बार फिर से आप सब लोगों का बहुत बहुत स्वागत है।
जी मैम।
आज हम बात करेंगे हनुमान चालीसा के बारे में कि हनुमान चालीसा को हम अपनी लाइफ में किस तरीके से इम्पैक्टफुल तरीके से यूज करके, क्योंकि हनुमान चालीसा बहुत से ल- लोग पढ़ते ही हैं, ठीक है, वो चैंट भी करते हैं और उनको बाय हार्ट याद भी होता है, चलते फिरते हम उस चीज को करते ही रहते हैं, पर संकल्प के साथ कैसे करना है और उसकी एक एक चौपाई आपकी लाइफ में किस तरीके से परिवर्तन ला सकती है, तो उसी के बारे में जानेंगे सरिता प्रभाकर मैम के साथ। तो राधे राधे मैम, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है।
Thank you, thank you so much.
Ji ma'am, स्टार्ट करते हैं।
आप जो लोग भी जुड़े हैं उन सबका भी बहुत बहुत धन्यवाद। आप, आप लोग अपना कीमती समय निकाल कर इस वेबिनार में आए हैं। अ, वैसे तो ये जो चीजें हैं, जो भी लोग इसको अटेंड कर रहे हैं, ये कहीं ना कहीं उस यूनिवर्स की इच्छा है। हम लोग जब कभी भी इन चीजों की तरफ आते हैं, मतलब थोड़ा ऑकल्ट की तरफ या थोड़ा स्पिरिचुअलिटी की तरफ जब जाते हैं, तो उसका मतलब होता है कि हमें यूनिवर्स इशारा कर रहा है कि अब हमें इस तरफ भी ध्यान देना है, ठीक है। और उससे हमारे रास्ते में बहुत सारे, अ, अगर कोई ब्लॉकेजेस अगर होती हैं या किसी भी तरह की कोई ऐसी चीजें हैं जो अटक रही हैं, उनके लिए रास्ते खुलते हैं। एग्री करते हैं आप मेरी बात से? आप लोग
जो भी मैम से बात करना चाहते हैं, मैं चैट को फॉर एवरीवन कर देती हूँ, तो आप जो भी चैट करेंगे मैम को दिखेगी।
जी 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 बिल्कुल। तो अ, आप मुझे अगर चैट में आंसर करते रहेंगे तो मुझे भी अच्छा लगेगा और हमारी एक कनेक्टिविटी भी बनेगी, ठीक है। हम लोग एक दूसरे से इंटरेक्शन और अच्छे से कर सकते हैं। जिनके भी वीडियोस ऑफ हैं, अगर वो ऑन कर सकते हैं तो प्लीज उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि अपने वीडियोस ऑन कर लें, सो that हम लोग एक दूसरे को देख सकें, एक दूसरे को के साथ हम इंटरेक्ट हो सकें, ठीक है। इससे हमारी एनर्जीज भी एक्सचेंज होती हैं एक दूसरे के साथ, ठीक है। तो जैसा कि ये वेबिनार जो है ये हनुमान चालीसा के ऊपर है। हनुमान चालीसा बहुत से लोग करते हैं, इंडिया में तो स्पेशली बच्चे भी कर रहे हैं सब, लेकिन इसका क्या सही तरीका है, ठीक है, ये हर कोई नहीं जानता। जैसे कुछ लोग हैं वो इसको सिर्फ रटा हुआ है और वो बस भागते भागते कर रहे हैं इसको। हनुमान चालीसा किस समय करना ज्यादा अच्छा है, किस समय हमें नहीं करना चाहिए, कब इसका इम्पैक्ट हमारी लाइफ में या अगर हम कर रहे हैं तो उसका असर कब ज्यादा मिलता है, ये सारी चीजें अगर हम जानते हुए अगर करेंगे हनुमान चालीसा को, तो ये हमारे लिए वंडर्स कर सकती है। हमारी लाइफ में हमारे को, जैसे कहते हैं ना कि आपको कुछ भी ऐसी नेगेटिव चीजों का सामना नहीं करना पड़ेगा जो हम लोग अपनी लाइफ में कर रहे होते हैं, ठीक है। जैसे कि हनुमान चालीसा किसने लिखी, ये आप लोग जानते होंगे, स्वामी गोस्वामी तुलसीदास जी ने इसको रचा है, लिखा है। और इसको लिखने के पीछे क्या कारण है और कब लिखा गया, इसके लिए अलग-अलग चीजें बोली जाती हैं, ठीक है। कुछ लोग कहते हैं कि मतलब आ, किसी जगह सुनने में आता है कि तुलसीदास जी जा रहे थे और उनको हनुमान जी ने दर्शन दिए और उन, उनके साथ उनकी जो बातचीत हुई उससे उन्होंने इसको लिखा। लेकिन ज्यादा जो मान्यता है वो ये है कि तुलसीदास जी एक दिन आ, किसी जंगल में जा रहे थे, मतलब ये किसी शहर में सॉरी जा रहे थे, और वहां उन्हें एक लेडी मिलती है जो कि काफी रो रही है और उनको आकर उनके पैर छूती है और उनको कहती है मैं बहुत परेशानी में हूँ, मेरी मदद करो, ठीक है। और तुलसीदास जी उसे सदा सुहागन सौभाग्यवती रहो का आशीर्वाद देते हैं। अब वो लेडी रोती है और कहती है कि आपने मुझे आशीर्वाद ये दिया है जबकि मेरे पति का आज सुबह ही निधन हो गया है और मैं इसी परेशानी में हूँ और मैं घर में वो सारी रिचुअल्स हो रहे हैं जो अंतिम विदाई होती है, लेकिन मुझे सुनने में आया कि आप आए हैं यहाँ पे, तो मेरा आपसे मिलने का मन हुआ और मैं सीधा आपके पास आ गई। तुलसीदास जी एक सेकंड के लिए अपने अंदर उनको लगा कि मैंने तो इसे सौभाग्यवती का वरदान आशीर्वाद दिया है, लेकिन अगले ही सेकंड उन्हें अपनी पूजा पाठ पे, उन्हें राम जी पे, उन्हें हनुमान जी पे पूरा विश्वास था। उन्होंने सोचा कि जो मैं बोलता हूँ, मुझे जो ऊपर से आज्ञा होती है वही मैं आशीर्वाद देता हूँ। इट मीन्स कि जो मैंने बोला है ये प्रभु की इच्छा है। तो वो उस लेडी को कहते हैं कि जो मैंने तुम्हें आशीर्वाद दिया है, तुम उस आशीर्वाद पे यकीन रखो, तुम वापस घर जाओ, तुम देखना जरूर कुछ चमत्कार होगा। और वही होता है, वो लेडी घर जाती है और वो देखती है कि उसके जो हस्बैंड हैं वो अचानक बैठ जाते हैं और सब लोग हैरान हो जाते हैं, ठीक है। और उस समय पे मुगलों का शासन था, ठीक है। तो जब ये खबर जो है अकबर ने सुनी तो उसको लगा कि ये तो मुझे भी मिलना चाहिए उनसे, और अगर ये चमत्कार करते हैं तो इनको मेरे महल में लेकर आओ। उनको जबरदस्ती लेके जाया जाता है और उनसे वो कहते हैं कि तुम मुझे कुछ चमत्कार करके दिखाओ। तो वो उनके बताते हैं कि मैं कोई चमत्कार नहीं करता हूँ, ठीक है, मैं एक साधारण इंसान हूँ, पाठ पूजा करता हूँ, ईश्वर पे यकीन रखता हूँ, बस उसी से ये चीजें होती हैं। मैं कोई जादू, कोई जादुई शक्तियां मेरे पास नहीं है, इसलिए मैं ये चमत्कार कोई आपको ऐसे ही रेंडमली कोई चमत्कार नहीं करके दिखा सकता। तो अकबर को गुस्सा आता है, वो उन्हें जेल में बंद कर देते हैं। इस बीच में क्या होता है, तुलसीदास जी जो हैं श्री राम जी का ध्यान करते हैं और वो इस वहीं बैठे हुए हनुमान चालीसा लिखते हैं और हनुमान चालीसा लिख के उसका रोज जाप भी करते हैं। जैसे जैसे वो उसको लिखते हैं वैसे वैसे ही वो उसका जाप भी करते हैं। और जैसे ही फोर्टियथ डे के बाद अचानक महल में हजारों बन, जो बंदर हैं वो आ जाते हैं और वो जैसे एक तरह से आ, सारा धावा डाल देते हैं ना, इस तरह से होता है। और अकबर एक पहले तो बहुत ज्यादा हैरान हो जाता है कि इतने सारे बंदर अचानक कहाँ से आ गए, लेकिन क्योंकि वो समझदार भी था तो वो इस चीज को समझता है कि ये जरूर तुलसीदास जी का की वजह से ये सब कुछ हुआ है। तो वो उन्हें जब बाहर निकालता है तो वो उसे बताते हैं कि जब तुमने मुझे अंदर बंद किया, मेरा विश्वास मेरे प्रभु पे इतना था कि मुझे पता था मैं इससे जरूर बाहर आ जाऊंगा, और उसी का नतीजा है कि आज मैं बाहर हूँ। और अकबर उससे माफी मांगते हैं और उनको छोड़ देते हैं। तो इस चीज से, इस तरह से हनुमान चालीसा की रचना हुई। हनुमान जी कलयुग में माना जाता है कि हमारी कोई भी परेशानी अगर है हमें, अगर हमारे काम अटक रहे हैं, अगर हमारी लाइफ में कोई प्रॉब्लम्स आ रही हैं, तो हनुमान जी एक ऐसे भगवान हैं जिनको आप थोड़ा भी दिल से याद अगर करोगे, दिल से उनके आगे हाथ जोड़ोगे, तो वो आपकी पुकार सुनेंगे और आपको आपकी इच्छा अनुसार आपको मदद करेंगे। ये एक वरदान था उनको, ठीक है, कि कलयुग में आप लोगों को उनकी जो भी प्रॉब्लम्स होंगी, अगर आपके पास कोई भी आएगा और वो आपको दिल से अगर अपनी प्रॉब्लम्स शेयर करेगा और आप अगर उनको सुनोगे तो आप उन्हें उन सिचुएशन से बाहर निकालोगे। इसीलिए कोई बहुत ज्यादा जैसे कहते हैं ना कि बहुत ज्यादा कोई रूल्स एंड रेगुलेशंस नहीं है, कोई बहुत ज्यादा ऐसा नहीं है कि अगर आप ऐसे करोगे तो हनुमान जी आप पे ध्यान देंगे, आप इतना चढ़ावा दोगे या ऐसा ऐसा कुछ नहीं है। हनुमान जी की स्तुति में कई सारे लेख लिखे गए हैं, ठीक है, बहुत सारी रचनाएं हुई हैं, जैसे हनुमान बाहुक, अगर आपने सुना होगा, हनुमान कष्ट नायक दायक जो बना हुआ है, है ना, वो कष्ट निवारण के लिए जो है, और हनुमान चालीसा। हनुमान चालीसा जो है, इसकी हम एक एक चौपाई, उसके क्या मतलब है और वो हर चौपाई हमारे को किस सिचुएशन से निकालने में हेल्प करती है, वो हम अपनी क्लासेस में सीखेंगे। उनमें से कुछ मैं आपको आज बताऊंगी भी, ठीक है। हनुमान जी के लिए जैसे अब कई लोग हैं जो कहते हैं कि हम हनुमान चालीसा पढ़ते हैं, लेकिन पढ़ रहे हैं, लेकिन ऐसा तो नहीं है कि हमने जो चाहा हमें वो मिल गया। होता है ना बहुत बारी ऐसा। इसके पीछे दो रीजन है। नंबर एक, क्या पता आप जो चीज मांग रहे हैं वो आपके लिए आ, मतलब वो आपके लिए है ही नहीं, ठीक है। मान लीजिए मैं कह रही हूँ, मैं हर रोज हनुमान चालीसा पढ़ती हूँ और मैं कहती हूँ कि मैं एक महीने में एक लाख रुपया कमा लूं, ठीक है, और अगर मेरी मंथली इनकम फिफ्टी थाउजेंड है तो मैं टोटल डबल चाह रही हूँ कि एक महीने के अंदर मेरा टोटल डबल हो जाए, है ना। तो और मैं एफर्ट्स भी नहीं करूं उसके लिए, तो क्या ये मेरी विश पूरी होगी? मुझे चैट में आंसर करके बताएंगे प्लीज, क्या मेरी ये विश पूरी होगी? मैं एफर्ट्स भी नहीं कर रही हूँ और मैं जो मैं अर्न करती हूँ मैं उसका डबल मांग रही हूँ, लेकिन मैं हनुमान चालीसा भी पढ़ रही हूँ। एग्जैक्टली, वो नहीं पूरी होगी क्योंकि मेरे एफर्ट्स भी नहीं है, और जो मैंने चाहा वो मुझे भी पता है कि उसके लिए मुझे बहुत एफर्ट्स करने होंगे। हाँ, अगर मैं ये कहती हूँ मैं फिफ्टी थाउजेंड अर्न करती हूँ, लेकिन अब जो है मैं sixty to seventy thousand earn करना स्टार्ट कर दूं, और मैं पूरे दिल से हनुमान चालीसा पढ़ती हूँ या हनुमान चालीसा की जो चौपाइयां मेरी इस इच्छा को पूरा करने के लिए हैं वो करती हूँ, तो क्या ये मेरी इच्छा पूरी होगी? बिल्कुल, ये मेरी इच्छा पूरी होगी। क्यों? क्योंकि मैंने ट्रू हार्टेड इसको किया, मैंने वो चीज मांगी जो मुझे पता है पॉसिबल है, लेकिन मेरे पास जरिया नहीं बन रहा है, इसलिए वो मुझे नहीं मिल रही है, मेरे पास मुझे रास्ता दिखाई नहीं दे रहा है। तो मैं भगवान से कह रही हूँ कि मुझे रास्ता दिखाओ ताकि मैं उस पे चलूं और मैं अपने मन की चीज, अपनी इच्छा पूरी कर सकूं। तो भगवान कैसे मेरी बात नहीं सुनेंगे? वो जरूर सुनेंगे अगर मैं सच्चे दिल से उनके पास अपनी प्रार्थना लेके गई हूँ, राइट? दूसरी चीज क्या होती है? आ, मैं बिल्कुल बढ़िया हूँ Dilip ji, thank you so much. Anita ji बिल्कुल आप ये क्लास कर सकते हैं। अभी आ, वो क्लास किस कब से है ये सब अभी बताया जाएगा और जो भी करना चाहेगा क्लास को वो एनरोल करा लेगा। इसके अंदर आपको क्या क्या, किस किस चीज से आपको बाहर निकलने का रास्ता दिखाया जाएगा ये सब भी आपको बताया जाएगा, ठीक है। तो अब हम वापस आते हैं, हनुमान चालीसा जो है इसको पढ़ने का एक टाइम है, ठीक है। कहा जाता है कि जो अर्ली मॉर्निंग लाइक ब्रह्म मुहूर्त के टाइम पे, जो कि साढ़े तीन से लेके पांच बजे के अंदर अंदर माना जाता है, साढ़े चार से पांच बजे के अंदर अंदर वो टाइम जो है, उस समय हनुमान जी खुद श्री राम जी की पूजा कर रहे होते हैं। उस समय अगर हम हनुमान जी का ध्यान करते हैं तो ऐसा नहीं है कि उसका हमें असर नहीं मिलता, मिलता है लेकिन थोड़ा कम, ठीक है। क्योंकि हनुमान जी को पसंद है कि जिस समय वो पूजा करे। अब मान लीजिए जब आप पूजा करने बैठे हैं तो आप कहते हैं ना कि मैं पूजा करने के लिए बैठ रहा हूँ या बैठ रही हूँ, मुझे इतनी देर तक कोई डिस्टर्ब ना करे। हम करते हैं ना ऐसा? और अगर हम ऐसा नहीं करते तो इट मीन्स हमारा पूजा में ध्यान नहीं है। हम माला फेर रहे हैं लेकिन हमारा ध्यान ये है कि ओ मेड आ गई कि नहीं आ गई, किचन में क्या बन रहा है, भूख लगी हुई है, तो इट मीन्स हमारा ध्यान नहीं है। तो अगर हम पूजा करने बैठ रहे हैं और हम चाहेंगे कि हमें इस समय कोई डिस्टर्ब ना करे, राइट? तो हम लोग बोल देते हैं, या तो हम अपना टाइम वो रखेंगे कि इस समय सब सो रहे हैं, पता है किसी ने मुझे डिस्टर्ब नहीं करना, या इस समय सब घर से बाहर है, मुझे पता है मुझे किसी ने डिस्टर्ब नहीं करना, राइट? और या फिर हम बोल देंगे कि अभी मुझे डिस्टर्ब नहीं करो। ऐसे ही सुबह और शाम को, ठीक है, हनुमान जी श्री राम जी की पूजा कर रहे होते हैं, तो उस समय पे जो है वो उतना खुश नहीं होते जब आप उनको पूछते हो, ठीक है। आप श्री राम जी को पूछते हो तो वो अपने आप हनुमान जी खुश हो जाते हैं, ठीक। लेकिन डायरेक्ट आप हनुमान जी को उस समय पे पूछ रहे हो तो उसका इम्पैक्ट थोड़ा सा कम होगा, लेकिन बिल्कुल नहीं होगा ऐसा नहीं है, ठीक है। उनको पूछने का सही वक्त कौन सा है? अगर आप सुबह ही करना चाहते हैं तो आप अराउंड टेन कर लीजिए, नाइन थर्टी टू मतलब नाइन टू टेन के बीच में कर लीजिए, नाइन टू इलेवन के बीच में कर लीजिए, ठीक है, बट बिफोर ट्वेल्व। और ऐसे ही जब आपने शाम को अगर करना है तो शाम को करने के लिए सबसे अच्छा टाइम है लेट इवनिंग, जो कि आपकी आठ बजे के बाद, साढ़े सात बजे के बाद काउंट होती है, या फिर सोने से पहले। आप सोने से पहले हनुमान चालीसा करके सोएँ, आप देखिए थोड़े दिन रेगुलर करिए, ठीक है, फॉर ट्वेंटी वन डेज मिनिमम। अगर आप रात को सोने से पहले हनुमान चालीसा करके सोते हैं तो फिर आप देखना कि आपकी लाइफ में क्या कुछ चेंजेस आए, डेफिनेटली आएँगे। सिर्फ और इसके लिए ये नहीं है कि अगर रात को आप सोने से पहले करना है तो अब मैं पहले नहाऊँगी फिर मैं कर सकती हूँ, या मैं पहले आ, मुझे आ, कुछ और रिचुअल्स करने होंगे तो मैं कर सकती हूँ, नहीं। आप बिना नहाए, लेकिन हाँ आपने नॉनवेज ना खाया हो, ठीक है, और फिर आप इसको रात अपना हाथ मुंह धोएँ और सिंपल आप हनुमान चालीसा कर लीजिए। आप बिल्कुल बिना खाना खाए भी कर सकते हैं। खाना देखो, कुछ लोगों का मानना ये होता है कि हमें क्या हम पूजा खाना खा के कर सकते हैं, बहुत से लोगों का ऐसा सोचना होता है, ठीक है। और जो बहुत ज्यादा जैसे कहते हैं ना कि अपने असूलों के पक्के होते हैं, वो कहेंगे बिल्कुल बिना खाना खाए आप पूजा नहीं करेंगे, ठीक है। लेकिन अगर हम ईश्वर की मर्जी देखेंगे, ठीक है, वो भी क्या चाहता है कि आप मुझे जब मुझे याद कर रहे हो तो सिर्फ मुझे ही याद करो, ठीक है। उस समय आपके दिमाग में ये नहीं चलना चाहिए अभी मुझे भूख लगी है, अभी मुझे आ, कहीं जाना है, या अभी मेरे को खुशबू आ रही है खाने की।
इसलिए आप खाना खाकर भी पूजा कर सकते हैं। सॉरी, अगर कोई बहुत उसूलों वाला इंसान अगर कोई इस वेबिनार में जुड़ा है तो मैं उसकी जो सोच है मैं उसको गलत नहीं कह रही हूँ, लेकिन क्योंकि आजकल का टाइम जो है वो इतनी भागा दौड़ी वाला है, इतना स्ट्रेस भरा है। अगर आप देखेंगे बहुत से लोग डायबिटिक हैं, बहुत से लोगों को थायराइड की प्रॉब्लम है, किसी को स्ट्रेस है, एंजाइटी है, और डायबिटिक लोग ज्यादा देर खाली पेट नहीं रह सकते और वो किसी रीजन से सुबह अर्ली पूजा भी नहीं कर सकते। तो ऐसा कोई रूल नहीं है कि आप एक कप चाय पीने के बाद आप पूजा नहीं करेंगे। आप आराम से, अगर आपको लगता है कि आपको पहले खाना खाना है, आप खा लीजिए, उसके बाद हाथ मुंह धो के वापस कुल्ला वुल्ला करके फिर आप बैठ के पूजा करिए, ताकि जब आप बैठेंगे तो आप भगवान जी को ही तो सोचेंगे, ठीक है। लेकिन फिर आप ये मत सोचने बैठ जाना, हाँ अभी जो खाना खाया था इसमें ये चीज ऐसी थी, ठीक है, वो आपको बिल्कुल छोड़नी पड़ेगी। मतलब खाना खाया, दैट्स इट, खत्म, आपका पेट भर गया, अब आप रेडी हो भगवान जी के साथ बातचीत करने के लिए। जब हम पूजा करते हैं और जब हम उनसे कोई अपने मन की बात कहना चाहते हैं भगवान जी को, मतलब अगर आप किसी भी भगवान को मानते हैं, ठीक है, तो ऐसे मत मानिए कि वो भगवान है और मैं सिर्फ उनके आगे मुझे गिड़गिड़ाना ही है। नहीं, आप उन, आप ये मानिए कि आप उनके बच्चे हो, ठीक है। आप उन्हें किसी भी रूप में ले सकते हो, जिस भी, जो भी आपके इष्ट हैं, जिस भी प्रभु से आप जो चीज चाहते हैं, आप उनके साथ जब एक संबंध बनाएंगे, एक रिलेशनशिप क्रिएट करेंगे, तब आप देखेंगे आपको भी पूजा करने में मजा आएगा और आप देखेंगे आपके पूजा के रिजल्ट्स भी मिलने लगे हैं, ठीक है। मान लीजिए मैं अगर परेशान हूं तो मैं सिर्फ उनको रो रही हूँ और बोल रही हूँ, मुझे उनके साथ गुस्सा करने का हक भी है। क्यों? क्योंकि मैंने उन्हें अपना प्रभु माना है, मैं उनके लिए, मैं एक बच्चा हूं उनके लिए। तो अगर हम अपने पेरेंट्स से भी तो कई बार झगड़ा करते हैं ना, अगर हमें लगता है कि नहीं मैं सही हूँ, मैंने एफर्ट्स करे हैं, तो मेरे पेरेंट्स क्यों नहीं मान रहे, तो हम अपनी बात को मनवाने के लिए जिद करते हैं ना कई बारी, या हमारे बच्चे हमसे भी तो जिद करते हैं ना कई बारी। कई बारी हम अननेसेसरीली ऐसे हो जाते हैं कि नहीं बोल दिया ना नहीं तो नहीं, उसकी बात हम पूरी सुनना ही नहीं चाहते। तो वो बच्चा या तो क्या करता है, या तो बिल्कुल चुप हो जाएगा। एक्चुअल क्या चीज वो चाहता है हमें पता ही नहीं चलती, और हम कह देते हैं बस बोल दिया बस तो बस, इसके अलावा मुझे नहीं सुनना, ना तो ना। लेकिन अगर हम बच्चे को कह, अगर बच्चा हमें कहता है अच्छा मुझे सुन तो लो, क्या पता वो जो मुझे कन्वे कर रहा है उसको कन्वे करना नहीं आ रहा, लेकिन जब वो मुझे बता रहा है तो मैं समझ पा रही हूँ, फिर मुझे लगेगा अरे बस इतनी सी बात थी, जाओ कर लो। होता है ऐसा हमारे साथ? चैट में प्लीज आंसर करिए, क्या हमारे साथ ऐसा होता है? बच्चे अगर हम किसी को कहते हैं कुछ और हम एक बार ही हम ना कह देते हैं, अगर वो हमें समझाता है तो हम समझ के हाँ भी कह देते हैं। बिल्कुल। तो ऐसे ही आप जिसकी भी आराधना करते हैं उसके साथ ऐसा संबंध बनाओ कि आप उससे दिल की बातें करो। दो मिनट सिर्फ अपने और उनके बीच के रखो, जिस समय आपको ये लगे कि इस समय सिर्फ मैं और वो हैं, हम जो बात कर रहे हैं, मैं जो उनको बोल रही हूँ वो मुझे सुन रहे हैं, और अगर मैं नाराजगी दिखा रही हूँ तो मैं जेन्युइन हूँ, मैं जेन्युइनली उन्हें दिखा रही हूँ क्योंकि मैंने वो किया। फिर मैं उनसे कहती हूँ कि अगर फिर भी आपको ये लगता है तो मुझे कुछ ना कुछ इसका संकेत दो। मैं उन्हें टेस्ट नहीं कर रही हूँ, ठीक है, लेकिन मुझे भी तो कुछ चाहिए ना कि अगर मैं कुछ गलत कह रही हूँ तो मुझे कुछ ना कुछ तो हिंट दो कि मैं गलत हूँ। जब आप एक ऐसा रिलेशन बनाओगे, आप देखोगे कि आपके साथ वो चीजें होने लगेंगी। अगर आपके लिए मान लीजिए आपने कोई, आपकी कुछ रिक्वेस्ट है, वो आपकी फेवर में नहीं है, आपको कहीं ना कहीं से कुछ ऐसे इंडिकेशन मिल जाएँगे कि आपको लगेगा कि ओ अच्छा इसलिए ये चीज ऐसे नहीं हुई। मैं आपको अपना पर्सनल एग्जाम्पल देती हूँ। अभी फिफ्थ सितंबर को मेरी डॉटर ने इटली जाना था और उसके साथ मुझे जाना था उसको वहाँ पे छोड़ने के लिए और थोड़ा सा सेटल डाउन करने के लिए। पहले हमने उसका वीजा बनवाया, उसका वीजा क्योंकि बहुत टाइम का ऐसा चल रहा था कि नहीं टाइम मिल रहा है कैसे, तो हमने उसका जरूरी था, उसकी कॉलेज स्टार्ट होने वाले थे, तो उसका हमने करा दिया। और मैंने कहा चलो जब इसका हो जाएगा फिर मैं अप्लाई कर दूँगी। लेकिन अंदर से मुझे समहाउ कुछ ऐसी फीलिंग आ रही थी कि नहीं, मुझे बहुत अ, जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए, मैं बहुत ज्यादा कंफ्यूज्ड थी। जबकि जब प्रोग्राम बना था तब से तय था कि मैं जाऊंगी, लेकिन जब वो वक्त आया मुझे खुद को पता नहीं क्यों मैं डाउटफुल थी कि क्या मुझे जाना है नहीं जाना है। फिर मैंने ईश्वर पे छोड़ा, उसको बोला जो तुम्हें मेरे लिए ठीक लग रहा हो, मेरे परिवार के लिए ठीक लग रहा हो, वो चीज करना। अगर मेरे लिए सही है जाना अभी, ऑल्दो अब आप लोग ये भी सोच सकते हैं कि बेटी के साथ जाना है, वो नई जगह जा रही है, तो मैं ऐसा कैसे सोच सकती हूँ कि मेरे लिए जाना ठीक है कि नहीं ठीक है, है ना। लेकिन आपको अंदर से कोई इंडिकेशन आती है जो आपको कहीं ना कहीं रोक भी रही होती है, ठीक है। मैंने ईश्वर पे छोड़ा और मैंने अपने पेपर्स इकट्ठे करने स्टार्ट करे और वही हुआ जब मैंने अपनी इंटरव्यू की डेट के लिए जब मैंने डाला तो मुझे डेट मिली है उसमें इलेवेंथ ऑफ सितंबर और मेरी डॉटर को फिफ्थ सितंबर को जाना था। अब मैंने कहा मेरे को तो भरने का फायदा नहीं है। थोड़ा सा ये भी हुआ कि अरे तुम अपना कुछ जुगाड़ लगाओ ना, क्योंकि मैं रेकी भी जानती हूँ, मैं रेकी ग्रैंड मास्टर हूँ और ये सब की उनसे आप देखो कुछ ऐसा हो। लेकिन कई बार आप सब कुछ ईश्वर पे छोड़ना चाहते हो कि जैसी तुम्हारी इच्छा होगी वो करना, क्योंकि वहां पे आपने सब कुछ उनको मान लिया, ठीक है। और मैंने कहा उस हमने ये भी सोचा चलो हम इसको आ, किसी और जगह से कर लेते हैं अप्लाई, मैं वहां जाके इंटरव्यू दे दूंगी। मेरी डॉटर ने बोला मम्मा हम पंजाब से कर देते हैं, चंडीगढ़ में भरेंगे, वहां जाके आप इंटरव्यू दे देना। मैंने कहा नहीं, बिल्कुल नहीं, इसके पीछे जरूर कुछ ना कुछ होगा, मुझे पता है तू वहां पे संभाल लेगी, इतना मुझे ईश्वर पे भरोसा है। और लेकिन अगर मेरा नहीं हो रहा है, दो बारी ट्राई करा, दोनों बारी नहीं हुआ, तो इट मीन्स ये मेरे लिए फेवरेबल नहीं है। और आप यकीन मानेंगे जब मुझे मेरी बेटी को जाना था उससे एक हफ्ता पहले मुझे चिकनगुनिया हो गया, ठीक है। और आप जान सकते हैं कि उस बीच में मतलब जब वो हुआ तो सबसे पहले मेरे दिमाग में आया क्या पता ये मेरे स्टार्स में था, और अगर मेरा सब कुछ हो गया होता फाइनल तो इतना पैसा भी मेरा वेस्ट जाता, क्योंकि मैं जाने वाली कंडीशन में नहीं हूँ। और मैं अपने को देखती या मेरी डॉटर मुझे देखती अगर मैं चली भी जाती। तो सबसे पहले ये ध्यान में आया। दूसरा, मेरी मदर इन लॉ काफी ज्यादा बीमार हो गई अचानक से, तो और उनको लुक आफ्टर करने के लिए मैं ही हूँ, तो वो सिचुएशंस ऐसी बनी। तो मैंने इस चीज को ऐसे लिया कि इसलिए शायद वो टाइम मेरे लिए ठीक नहीं था, इसलिए वो सिचुएशंस ऐसी बनी कि मेरा वीजा के लिए मेरे इंटरव्यू कॉल ही नहीं आई।
तो ये मेरा मानना है। तो जब हम सब कुछ ईश्वर पे छोड़ के, ये नहीं है कि बस छोड़ दिया और सो गए, लेकिन आपको वहां तक पहुंचने के लिए कुछ वक्त लगता है। जब आप उनके साथ एक कनेक्शन बनाते हैं, आप इन चीजों को इतने अच्छे से समझ पाएंगे तो आपको लगेगा कि अच्छा हाँ, अगर मैं ये चीज के लिए जिद कर रहा हूँ या कर रही हूँ तो इट मीन्स ये और ये नहीं हो रहा है, तो इट मीन्स इसमें जरूर कुछ ना कुछ अच्छा होगा, ठीक है ना। तो ये, अ, चीजें हैं जिस तरह से हमारे को, अ, अपनी इच्छाएं प्रभु के आगे रखनी चाहिए। जो लोग हनुमान चालीसा पढ़ते हैं और कहते हैं कि भी मेरी तो ये पूरा नहीं हुआ, उनके लिए मैं ये भी कहूंगी thank you so much Poonam ji. और जो लोग ये कहते हैं कि, अ, हम करते हैं, हमारे साथ तो ऐसा कुछ नहीं हुआ, हम तो बस कर रहे हैं क्योंकि बचपन से कर रहे हैं, लेकिन रिजल्ट्स हमें नहीं ऐसे दिखे, तो वो इस चीज को जरूर अपना थोड़ा सा एनालाइज करें कि कहाँ पे कमी रह रही है, आपके टाइमिंग्स गलत है या आप एक कनेक्शन बनाने में एक, अ, आप कहीं थोड़ा सा लैक कर रहे हैं, कुछ ना कुछ जरूर होगा। जब भी अगर आप किसी इच्छा को रखते हुए अगर आप ह-, पूरा हनुमान चालीसा करते हैं, या आप जो चौपाइयां, जो चौपाइयां मैं बताऊंगी कि किस चीज के लिए कौन सी चौपाई अगर आप करेंगे तो वो आपको फायदा देगी। जो भी आप करेंगे उसके लिए एक आपको संकल्प, संकल्प कोई बहुत लंबा चौड़ा, अ, वो नहीं है प्रोसेस, सिर्फ आपको हनुमान जी के सामने, अगर आपके घर में हनुमान जी की मूर्ति है, फोटो है, तो बहुत बढ़िया, आप उनके सामने भी कर सकते हैं। अपने हाथ में थोड़ा सा जल लीजिए, जल लेके अपने मन में हनुमान जी की तरफ देखिए। और कभी भी जब हम भगवान जी को देखते हैं ना, तो लोग कहते हैं कि आंखें बंद कर लो, हम लोग भी अपनी आंखें बंद करते हैं, लेकिन थोड़ी देर के लिए उनकी तरफ देखो, ये बहुत जरूरी है। जब आप देखोगे तब आप कनेक्शन बनाए। अगर मैं, मैंने जैसे बोला कि आप लोग अपने वीडियोस ऑन कर लो, आप उससे क्या है, मैं आपको देख पा रही हूँ, आपके थोड़े एक्शन भी मैं देख पा रही हूँ, और लेकिन जिनके बंद हैं मैं उनको नहीं देख पा रही हूँ, वो मुझे सुन रहे हैं या नहीं सुन रहे हैं मुझे नहीं पता है, उनके साथ मेरा कनेक्शन ऐसा नहीं बन पाएगा। उनका शायद बन जाए क्योंकि वो मुझे देख रहे हैं, लेकिन मैं उनको नहीं देख रही हूँ। थैंक यू जिन्होंने भी अभी ऑन करे cameras, thank you so much. तो ये एक कनेक्शन जैसे बना, तो सेम चीज है कि भगवान से भी हम नजरें मिला के भी पूजा कर सकते हैं, ठीक है। सिर्फ हमारा प्योर हार्ट होना चाहिए, हमें किसी के लिए कुछ भी गलत नहीं सोचना है, हम जो करना चाहते हैं हम सच्चे मन से करना चाहते हैं, तो आप देखेंगे आपकी लाइफ में ब्लॉकेजेस कहीं दूर रह जाएंगी और आप लाइफ में आगे ही आगे बढ़ते चले जाएंगे, ठीक है।
अब मैं आपको बताऊंगी कि जैसे हनुमान चालीसा में अगर मान लीजिए कोई इंसान बीमार रहता है, ठीक है, मतलब एक के बाद एक, एक के बाद एक उसको प्रॉब्लम आती रहती है, ठीक है, मतलब कुछ ना कुछ परेशानियां उसकी लाइफ में चलती रहती हैं, ठीक, तो वो क्या कर सकता है? मतलब हनुमान चालीसा पढ़िए, ठीक है, हनुमान चालीसा पढ़ने मतलब मैं ये नहीं कह रही हूँ कि आप अगर सिर्फ ये चौपाइयां ही कर रहे हैं तो आप हनुमान चालीसा छोड़ दीजिए, नहीं, क्योंकि हनुमान चालीसा आप पढ़िए एक बारी, बहुत अच्छा है, वो बच्चे से लेके एक बुजुर्ग इंसान तक सबको पढ़ना चाहिए। उसके लिए कुछ ऐसा नहीं है कि ये मेरे को सूट करेगा कि नहीं, ये मुझे सूट करेगा कि नहीं, ऐसा नहीं है। एक चीज जो आप सबको समझनी चाहिए, जिन भी लोगों को शनि से जो लोग पीड़ित हैं, किसी पे शनि की साढ़े सती चल रही है, किसी पे ढैया चल रही है, तो हम लोग ये सुनते ही घबरा जाते हैं, ओ अच्छा साढ़े सती है मेरे पे, फिर तो हम सोच लेते हैं कि बस अब तो मेरे काम बनने ही नहीं है क्योंकि मेरे पे तो साढ़े सती चल रही है। लेकिन शनि महाराज जी, सबसे पहले तो समझने वाली बात ये है कि शनि महाराज जी सिर्फ डराने के लिए नहीं है। शनि महाराज जी के नाम से हम डरते हैं कि वो हमें ऐसा करेंगे, हमारे साथ गलत होगा, है ना, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है। शनि महाराज जी न्याय के देवता हैं, उनसे डर क्यों लगना चाहिए? अगर हम गलत हैं, अगर हम आ, हम एफर्ट्स नहीं कर रहे हैं, ठीक है, तब हमें डरना चाहिए। फिर वो बहुत आ, बुरी तरह से हमारे को उसकी पनिशमेंट देते हैं। लेकिन अगर हम मन से अच्छे हैं, हम सबका अच्छा करते हैं, और अगर मैं कोई काम करने जा रही हूँ या मैं जो भी कर रही हूँ, मैं उसमें पूरे एफर्ट्स डाल रही हूँ, तो शनि महाराज जी मुझसे खुश होंगे और मुझे उसके बहुत अच्छे रिजल्ट्स देंगे। वही साढ़े सती जो किसी के लिए बुरी होती है, मेरे लिए बहुत अच्छी बन जाएगी। मेरे सारे अच्छे काम ही साढ़े सती में बनेंगे। इस चीज को हमेशा ध्यान रखना और शनि महाराज जी को खुश करने के लिए हनुमान जी का ध्यान करो। अगर आप हनुमान जी का ध्यान करते हो, हनुमान चालीसा पढ़ते हो, तो आपकी लाइफ से शनि देव जी की जो अगर नेगेटिव अगर आपको कुछ मिल रहा है उनसे, तो वो अपने आप पॉजिटिव होना शुरू हो जाएगा। आपको बिल्कुल भी शनि की वजह से जो आपकी लाइफ में ब्लॉकेजेस आ रही हैं, आपके काम रुक रहे हैं या डिलेज हो रहे हैं आपके काम, है ना, मतलब आपको पूरी उम्मीद होती है। कई बार ये होता है कि हमें हंड्रेड परसेंट यकीन है कि मेरा ये काम हो जाएगा, ठीक है। एक तो होता है कि हम ओवर कॉन्फिडेंट हैं, इसलिए हमें लगता है कि अरे नहीं नहीं मेरा तो हो ही जाएगा, किसी ने मुझसे बोला हुआ है, वो है ओवर कॉन्फिडेंट। लेकिन अगर मैं एफर्ट्स कर रही हूँ थोड़े बहुत, ठीक है, मेरा एग्जाम है और लेकिन हाँ आज मैंने किताब खोल ली, कल मेरा पेपर है, तो क्या मुझे रिजल्ट मिलेगा? नहीं मिलेगा। क्यों? क्योंकि मैंने पढ़ा ही नहीं। तो मुझे कब मिलेगा? जब मैं अपने साथ के साथ अपने सिलेबस को देखती जा रही हूँ, है ना, तब मुझे रिजल्ट मिलेगा। तो इट मीन्स मुझे हनु शनि जी से डरने की जरूरत नहीं है, वो मेरे लिए अच्छा ही करेंगे।
राधे राधे मैम, राधे राधे
राधे राधे मैम।
मैम, दो मिनट लूंगी मैं आपके, फिर आप ना पूरा डिटेल में और एक्सप्लेन कीजिएगा कि क्लास में क्या होने वाला है और किस तरीके से ये चीजें काम आने वाली हैं। तो मैम जो अभी आपको हनुमान चालीसा के बेनिफिट बता रही थी कि हमें सबको पता है कि हनुमान चालीसा कैसे पढ़ते हैं, क्या करते हैं, हम उसको अपनी लाइफ में कैसे इम्प्लीमेंट करना है, उसका जो एक प्रोसेस होता है वो ही इस क्लास में सिखाया जाने वाला है। जो क्लास चार से पांच दिन चलने वाली है, depend on your question answer. Four days में भी कंप्लीट हो सकती है, अगर आपके क्वेश्चन आंसर रहते हैं तो फाइव डेज में क्लास जाएगी। तो हनुमान चालीसा और प्लस उससे रिलेटेड हर चौपाई से रिलेटेड कुछ Remedies भी होती हैं जो मैम इसी क्लास में बताने वाली हैं। इसकी आपको रिकॉर्डिंग भी मिलेगी, सर्टिफिकेट भी मिलेगा। और ये जो क्लास है ये कल से ही चालू होने वाली है, 19 सितंबर 2014। टाइम इसका ये एक बजे ही रहने वाला है। एक से डेढ़ घंटे की क्लास रहती है, मतलब एक बजे चालू होगी तो ढाई बजे तक आपकी ये क्लास चलने वाली है और फोर डेज क्लास होने वाली है। इसका जो एनर्जी एक्सचेंज है वो है two one triple one. पे करके आप अपनी क्लास बुक करा सकते हैं और कल इसी वक्त पर ये क्लास चालू हो जाएगी। One second ma'am, payment detail आपकी स्क्रीन पर है, bank detail are mention, Paytm, GPay, PhonePe number है eight five two seven one two seven four one nine. UPI ID available है, स्कैनर अवेलेबल है। अगर आपको इनमें किसी भी तरीके से पे करके आप स्क्रीनशॉट मुझे भेजेंगे eight two zero nine six double seven nine seven nine पर आप मुझे स्क्रीनशॉट भेज दीजिएगा। मैं अभी आपके चैट में ये दोनों ही पोस्टर आपको प्रोवाइड करा रही हूँ।
तो राधे राधे। जो भी इस क्लास को ज्वाइन करना चाहता है वो कनेक्ट कर सकता है। अगर कुछ और जानना है तो आप इस पे कॉल कर सकते हैं eight two zero nine six double seven nine seven nine पे। राधे राधे। जी मैम, और अब क्लास के बारे में एक्सप्लेन कर देते हैं ना।
इस क्लास में आपको बताया जाएगा कि अगर आपकी लाइफ में, जैसे मैंने आपको बताया, आप जैसे हमारे जो रोजमर्रा की प्रॉब्लम्स हैं या डिप्रेशन से रिलेटेड, एंजाइटी से रिलेटेड अगर किसी को प्रॉब्लम है तो कौन सी चौपाइयाँ करिए। अगर आपको पास्ट लाइफ से रिलेटेड, कई बार ये होता है ना कि कोई हमें कहता है कि पितृदोष है या आपके काल सर्प योग है, तो उसके लिए आप कौन सी चौपाइयाँ करें वो आपको बताया जाएगा। इसमें आप जान सकेंगे कि अपने रुके हुए कामों को अगर आप किस तरह से पूरा करें, उसके लिए कौन सी चौपाई करें आप। इसके साथ साथ आपकी हेल्थ से रिलेटेड, आपको मैरिज में या रिलेशंस में कोई प्रॉब्लम आ रही है उससे रिलेटेड, और अगर हमारे जैसे एडिक्शन से रिलेटेड, वो मैं आपको अभी इसी क्लास में बताऊंगी कि कौन सी चौपाई है कि अगर किसी को एडिक्शन हो रही है कोई भी किसी भी तरीके की, तो उसके लिए कौन सी चौपाई करें, आपको पूरा बताया जाएगा। इसके साथ साथ आपको आपके काम में आपको नेम फेम चाहिए, आपको मनी की कोई इश्यूज आ रहे हैं, आप मनी ग्रोथ चाहते हैं या प्रोफेशनल लाइफ में ग्रोथ चाहते हैं, उसके लिए कौन सी चौपाइयाँ करें। अगर आप फॉरेन सेटलमेंट चाहते हैं, कई बार ये होता है कि हम चाहते हैं हम बाहर सेटल होना चाहते हैं, लेकिन जरिया नहीं बन रहा होता है या हमें बिल्कुल ब्लैंक होते हैं कि कैसे, या हमारे प्रॉब्लम्स इतनी आ जाती हैं कि हमारा वो काम बन ही नहीं पाता है, तो उसके लिए आप कौन सी चौपाई करें कि आपको फॉरेन सेटलमेंट मिल जाए। क्योंकि आजकल बहुत से बच्चे जो हैं वो अब्रॉड जाके ही स्टडीज, अपनी फर्दर स्टडीज जो है वो वहीं से करना चाहते हैं, तो किसी ना किसी रीजन से वो रह जाते हैं, तो उसके लिए आपको बताया जाएगा कि आप कैसे उसके लिए कौन सी चौपाइयाँ करें। अपने घर में, अपने अपने एनवायरनमेंट में पॉजिटिविटी लेकर आने के लिए कौन सी आपको चौपाइयाँ करनी चाहिए। इस तरह से हर चौपाई में किसी ना किसी चीज से रिलेटेड आपको सॉल्यूशन मिलेंगे, ठीक है। और उसके लिए आपको करना क्या है, सिर्फ आपको जो चौपाई मैं बताऊंगी उसको आपने डेली 108 टाइम्स आपने उसको चैंट करना है। चैंट करना है संकल्प लेके, ठीक है। जब आप संकल्प लेके चैंट करेंगे और उसे देखिए संकल्प, वैसे तो ये मैं क्लास में बताती हूँ, लेकिन मैं अभी यहाँ पे भी बता देती हूँ कि संकल्प का मतलब होता है कि जब हम, एक होता है हम रेंडमली कर रहे हैं, एक होता है हमने एक टाइम ड्यूरेशन रख लिया कि मुझे ये, अगर हम बच्चों को कोई चीज करने को कहते हैं, हम बोलते हैं ना कि मुझे ये इतने बजे तक चाहिए। हम अगर वर्किंग हैं तो हमारे बॉसेस भी हमें कहते हैं कि मुझे ये फाइल्स इतने बजे तक चाहिए या इस दिन तक चाहिए। जब हमारे पास एक टाइम लिमिट होता है तो हम उस चीज को सिंसियरली करते हैं। ये रीजन होता है आ, किसी भी चीज का संकल्प लेने का, ठीक है। और ऐसे ही जब आप संकल्प लेंगे, जैसे मैंने आपको बताया, अपने हाथ में पानी लेके हनुमान जी की मूर्ति के ऊपर उनके चरणों में आप पानी पहले संकल्प लेंगे कि मैं इतने दिन तक ये चौपाइयों का जाप करूँगी या करूँगा पूरे सच्चे मन से। और जैसे पहले आप अपनी विश बोलेंगे, ठीक है, उसके बाद <clears throat> आप अपने बोलेंगे कि मैं इतने दिन तक इन चौपाइयों का जाप करूँगा, ठीक है। फिर आप वो जल जो है वो उनके चरणों में डाल देंगे, हाथ जोड़े, ठीक है। ये जब आप करेंगे उसके बाद आपने जो बोला है उतने दिन रेगुलर संकल्प लिया जाता है, या 11 दिन, 21 दिन, 40 दिन, इस तरह से हम संकल्प लेते हैं। संकल्प जब हमने ले लिया फिर हम उसे नेक्स्ट डे से या सेम डे से स्टार्ट कर देते हैं। और कोशिश करनी चाहिए कि जब आपने संकल्प लिया वो आप जब उसको चैंट करेंगे उन चौपाइयों को, तो आपका टाइम जो है वो 5-10 मिनट ऊपर नीचे हो जाए, लेकिन ये नहीं कि आज तो आपने सुबह कर लिया था, कल मैं रात को कर रही हूँ, ठीक है। आप ये चीज ऐसा कर सकते हैं कि आप जितना ज्यादा चैंट करेंगे, देखिए आप एक बारी 108 टाइम्स कंटिन्यूटी में करेंगे, ठीक है, 108 टाइम्स कंटिन्यूटी में कर लिया आपने, जिसका टाइम आपका फिक्स होना चाहिए, 5 से 10 मिनट ऊपर नीचे चलेगा, हार्डली 10 मिनट्स, ठीक है। लेकिन उसके बाद ये तो आपने कंटिन्यूटी में 108 टाइम्स कर लिया, लेकिन उसके बाद, उसके बाद अगर आपको लगता है कि आप और चैंट करना चाहते हैं, आप ड्राइव कर रहे हैं, आप खाली बैठे हैं, आप खाना बना रहे हैं, तो आप उन्हें रेंडमली फिर चैंट करेंगे, फिर आप उन्हें काउंट नहीं करेंगे। फिर अगर आपको लग रहा है कि आप 10 बारी बोल पाए, 5 बारी बोल पाए, कोई बात नहीं, आपने उतनी बारी उन्हें याद किया, उतनी बारी उन्हें चैंट किया। जितनी बारी आप चैंट करेंगे, चैंट हम क्यों करते हैं, वाइब्रेशंस क्रिएट होती हैं, ठीक है, और वो वाइब्रेशंस ही हमारे को रिजल्ट्स देती हैं।
इसलिए जब हम चैंट करते हैं हमारी कोशिश होनी चाहिए कि वो एटलीस्ट जो 108 टाइम्स हम कर रहे हैं वो हम थोड़ा सा लाउडली करें। ये ना सोचें कि लोग कोई सुन रहा है क्या कहेगा, अब मैं ये ऐसे बोल रहा हूँ। एक आपका उच्चारण सही होना चाहिए, ठीक है, और आपको सही तरीके से बोलना चाहिए और थोड़ा सा लाउडली, ताकि जब आप बोलें आपके अपने कान उसको सुने, आपके दिमाग में वो चीज आए, ठीक है। तो ये तरीका है आपको आ, किसी भी चीज को करने का, इस, इस चौपाइयों को करने का या हनुमान चालीसा पढ़ने का, ठीक है। अगर आप हनुमान चालीसा डेली पढ़ते हैं तो उसमें आपको अ, जरूरी नहीं है संकल्प लेना। उसमें सिर्फ आप, अगर आप बिना किसी उसके, आप सिर्फ एक ये चाहते हैं कि हे ईश्वर सब कुछ अच्छा हो, बस, ठीक है, उसमें आप हाथ जोड़ेंगे और ईश्वर के आगे एक बार ये बोल दीजिए, थोड़ा सा जल लेके उनके चरणों में डाल दीजिए कि आपके ये हनुमान चालीसा मैं रोज पढ़ूँगा, बस मुझ पे अपनी दया दृष्टि रखना, ठीक है। ये भी एक तरीके से संकल्प है कि आपने ये रेगुलर कर लिया, ठीक है। लेकिन उसमें फिर ये कि आपको रेगुलर, आपने कोई टाइम नहीं देखा, आपने इसको जो हमारा हनुमान चालीसा पढ़ने के लिए राइट टाइम है आपने उस टाइम में इसको पढ़ा, ठीक है। तो जैसा कि मैंने आपको बताया था कि अभी मैं आपको बताऊँगी कि अगर कोई बच्चा या बड़ा, कोई भी इंसान अगर किसी गलत चीजों में पड़ गया है, किसी भी तरह की एडिक्शन में चला गया है, एडिक्शन कुछ भी हो सकती है। आजकल हम लोग फोन पे इतना ज्यादा रहते हैं, फोन खाना खाते समय भी अननेसेसरली कुछ नहीं होता है लेकिन हम फोन को स्क्रॉल कर लेते हैं, साइड में पड़ा हुआ है, हम खाना खा रहे हैं और हम उन्हीं हाथों से उसको स्क्रॉल कर लेते हैं कि कोई मैसेज तो नहीं आया। ये एडिक्शन है। मतलब अगर आया होगा, अरे भैया खाना खाने के बाद भी तो हम देख सकते हैं, या अगर कुछ अर्जेंट होएगा तो कोई कॉल कर लेगा हमें। लेकिन व्हाट्सएप की जो आदत है, इंस्टाग्राम की जो आदत है, वो आपको ऐसा लगेगा खाली बैठे हैं मतलब स्क्रॉल करना है उसको। एग्री करते हैं आप मेरी बात से? तो ये भी एक तरह की एडिक्शन है, क्योंकि ये कोई बहुत अच्छी बात तो है नहीं, है ना। अगर हमारा सिर भी दर्द हो रहा होता है ना, तो हम क्या करते हैं, अरे मुझे डिस्टर्ब नहीं करना, अभी आज मैं खाना नहीं बना सकती हूँ, मेरे सिर में दर्द हो रहा है, मैं पट्टी भी अपने सिर में कुछ बाँध भी लूँगी, दवाई भी खा लूँगी, लेकिन फोन नहीं छोड़ूँगी।
उससे। और उस समय क्या होता है, हम कई बार बच्चों के साथ ऐसा होता है ना, हम कहते हैं अरे सिर दर्द हो रहा है तो भैया फोन साइड पे रख दो, वो कहते हैं नहीं नहीं मम्मा थोड़ा सा ही बस देख रही थी, सिर उसके लिए उनका सिर दर्द ठीक है। क्यों? क्योंकि वो एडिक्शन है, उनको पता नहीं चल रहा है, उसके लिए वो सिर दर्द अपनी टॉलरेट कर रहे हैं। लेकिन पढ़ाई करने को बोल दो कि वो नहीं करेंगे, क्यों? क्योंकि सिर दर्द है। तो किसी भी तरह की कोई भी एडिक्शन, ठीक है, या कोई स्मोक कर रहा है या कोई ड्रिंक करता है, तो ये एडिक्शंस ही हैं। तो आप अगर किसी भी तरह की कोई एडिक्शन को छुड़ाना चाहते हैं तो आप कौन सी चौपाई बोलेंगे? महावीर विक्रम बजरंगी, कुमति निवार सुमति के संगी। अगर आपको ये मान लीजिए मदर्स अपने बच्चों के लिए करना चाहती हैं, ठीक है, वैसे तो आजकल मदर्स का भी यही हाल है, ठीक है, लेकिन सॉरी टू से, लेकिन मैं भी उनमें से ही आ जाती हूँ, लेकिन अब बहुत कंट्रोल कर लिया है। <laughs> लेकिन क्योंकि मान लीजिए बच्चे हैं, हमें पता है वो पढ़ नहीं रहे हैं, वो या तो अपने सिर्फ दोस्तों के साथ बातें करने, करना ही उन्हें अच्छा लगता है, या कुछ भी ऐसी चीजें जो हमें लगता है कि नहीं ये ज्यादा उस तरफ हो रहे हैं, ठीक है, इनका ध्यान पढ़ाई में होना चाहिए। तो हम क्या करेंगे, अपने बच्चों की ये चीज करते हुए अपने बच्चे का नाम लेंगे, हनुमान जी के सामने संकल्प लेते हुए हम अपने बच्चे का नाम लेते हुए कि मैं अपने बेटे या बेटी जो भी है उसके लिए ये संकल्प ले रही हूँ या ले रहा हूँ, फादर्स भी कर सकते हैं कि ले रहा हूँ या ले रही हूँ कि वो अपनी इस एडिक्शन को छोड़ दे और अपनी लाइफ में अपने करियर को बनाने के लिए, या बच्चे छोटे हैं तो अपनी पढ़ाई पे फोकस करे, जो भी आप चाहते हैं वो चीज आप बोल के, या अगर, अ, घर में रिलेशन खराब हो रहे हैं क्योंकि थर्ड पर्सन की वजह से, ठीक है, तो आप उस केस में भी इसको सेम प्रोसेस रहेगा। तो आप ये संकल्प लेते हुए बोलेंगे कि मैं 21 दिन का संकल्प लेते हुए इस, अ, चौपाई को चैंट करूँगी, इस चौपाई को पढ़ूँगी, जाप करूँगी इस चौपाई का 108 बारी डेली, ठीक है। तो आप, और उसके बाद उस जल को आप हनुमान जी के चरणों में डाल देंगे। और सिर्फ और सिर्फ अगर मान लीजिए आपके पास पूरी हनुमान चालीसा पढ़ने का आपको लग रहा है कि नहीं मैं पूरी हनुमान चालीसा पढ़ने का मेरे पास टाइम नहीं है, आपका कुछ बहुत बिजी शेड्यूल है या, अ, आपको पढ़ना मुश्किल होता है, तो आप सिर्फ और सिर्फ ये छोटी सी चौपाई कर लेंगे। चौपाई छोटी है लेकिन इसके रिजल्ट्स बहुत बड़े, जितनी छोटी चौपाई उससे कई गुना बड़े इसके रिजल्ट्स आप देखेंगे। और देखिए क्योंकि एडिक्शन किस तरह की है, अगर मैंने बोला कि जैसे मान लीजिए कि बहुत ज्यादा एडिक्शन है, है ना, और उसमें आपको ये लग रहा है कि भी नहीं 21 दिन मैंने कर लिया लेकिन ज्यादा फर्क तो नहीं आया, तो आपने ज्यादा जो नहीं आया उस पे फोकस नहीं करना है। आप ये देखने की कोशिश करेंगे क्या 19-20 का भी फर्क आया इन, इन 21 दिनों में। अगर आपको 19-20 का फर्क भी दिखेगा, अगर आपको लगेगा कि आपका बच्चा जो है एटलीस्ट किताब अपने से निकाल रहा है, एटलीस्ट थोड़ा तो पढ़ रहा है, ठीक है, या अगर आप कह रहे हो कि बेटा फोन रख दो तो उसने रख दिया, या आप कह रहे हो अपने हस्बैंड से या, अ, अपने फ्रेंड से या ब्रदर से कि देखो अब और स्मोक नहीं करना है, तो वो एटलीस्ट आपके सामने स्मोक उसने छोड़ दिया, ठीक है, या कम कर दिया, तो इट मीन्स रिजल्ट्स मिल रहे हैं। लेकिन अब वो कितना भरा हुआ है, अगर कहीं पे गंदगी बहुत ज्यादा है या किसी के नेगेटिव थॉट्स इतने ज्यादा हैं, तो वो एकदम से तो चुटकी बजाते ही नहीं निकल जाएँगे, धीरे-धीरे उन्हें हमें साफ करना होगा, है ना। तो आप 21 दिन का संकल्प लेने के बाद एक दो दिन के बाद वापस संकल्प ले लीजिए। इसमें ध्यान क्या चीज देनी है, जो भी आप स्टार्ट करेंगे, आप इसे जब भी कोई भी चौपाई आप स्टार्ट करना चाहते हैं, आप शुक्ल पक्ष में स्टार्ट करेंगे। एक सेकेंड में ये रेमेडी पढ़ लूं मैम आप। जी बिल्कुल, मैं, अ, हेल्थ के लिए भी आपको बताती हूँ। अगर किसी की हेल्थ में लगातार प्रॉब्लम रहती है, ठीक है, कुछ ना कुछ चलता रहता है, तो वो कौन सी चौपाई करेंगे? नासे रोग मिटे सब पीरा, जपत निरंतर हनुमत वीरा। नासे रोग हरे सब पीरा, जपत निरंतर हनुमत वीरा। इसके बाद बोल दीजिए जय सिया राम, जय जय सिया राम। ठीक है, जब आप कोई चौपाई बोल रहे हैं उस समय पे चौपाई करने के बाद आप तीन चार बारी जय सिया राम, जय जय सिया राम बोल देंगे। जितना आप राम जी का ध्यान रखेंगे, करते रहेंगे साथ ही साथ, उतने ही आपको हनुमान जी के आशीर्वाद आपके ऊपर उतना ही और बढ़ता चला जाएगा। ठीक है, नहीं देखिए, ये मैं आपको वही चीज बता रही थी जी, आपको क्लास में कोर्ट केस के लिए भी मिलेगा, आपको एजुकेशन से रिलेटेड अगर प्रॉब्लम्स आ रही हैं उनके लिए भी मिलेगा। अगर ये आपको स्टार्ट कब करना है, कोई भी रेमेडी, कोई भी ये चौपाई भी, अगर इसके अलावा अगर आप कोई भी रेमेडी करते हैं तो वो आपको करनी चाहिए शुक्ल पक्ष में। शुक्ल पक्ष कौन सा होता है? जब हमारा अ, अमावस्या आती है, अमावस्या के बाद के पंद्रह दिन, वो शुक्ल पक्ष के होते हैं, ठीक है। शुक्ल पक्ष की मंगलवार या शनिवार सबसे अच्छे दिन माने जाते हैं किसी भी रेमेडी को करने के लिए। कोई सी भी रेमेडी अगर आप करना चाहते हैं तो उसमें आप शुक्ल पक्ष के मंगलवार या शनिवार से शुरू करेंगे उसे, मतलब शुरू आपने कर लिया उसके बाद कंटिन्यूटी में आप करते रहिए, ठीक है। अभी जैसे श्राद्ध शुरू हो गए हैं, इस समय आप नहीं करेंगे। श्राद्ध के बाद जब अमावस्या के बाद, अभी जब नवरात्रि शुरू हो जाएँगे तब आप कर सकते हैं, ठीक है। तो किसी भी रेमेडी को करने के लिए आप ये कर सकते हैं। और मान लीजिए कि किसी की हेल्थ बहुत ज्यादा खराब है, ठीक है, अब उस केस में हम लोग नहीं कहेंगे, मतलब बहुत ज्यादा सीरियस, मान लीजिए किसी का फीवर बहुत ज्यादा बढ़ रहा है, समझ नहीं आ रहा है, है ना, तो अब हम सोचेंगे कि नहीं, अब हम शुक्ल पक्ष तो अभी पूरा, अभी आज से जो है आज पूर्णमासी है तो अभी तो पूरे पंद्रह दिन बचे हैं वापस शुक्ल पक्ष आने में, तो मतलब पंद्रह दिन क्या, हेल्थ के मामले में हम इसे कभी भी कर लेंगे, लेकिन हाँ वो जब हम करेंगे, हम सबसे पहले ईश्वर से कहेंगे कि मैं जिस समय शुरू कर रहा हूँ या कर रही हूँ ये सही वक्त नहीं माना जाता, लेकिन आपके सामने किया हुआ संकल्प या आपके, आपसे मांगी हुई कोई भी चीज या इस समय उनकी जो हेल्थ के ऊपर जो प्रॉब्लम आ रही है उसके लिए वक्त को देखना सही नहीं है, इसलिए मुझे यकीन है कि आप मुझे जरूर मदद करेंगे, आप इस सिचुएशन से जरूर निकालेंगे। ये सिर्फ और सिर्फ हेल्थ के इशू में मैंने आपको बोला कि उसमें, और हेल्थ में भी अगर आपको लगता है कि बहुत सीवियर वाला कुछ है, अगर आपको लगता है आप पंद्रह दिन रुक सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है, फिर आप पंद्रह दिन रुक के इसको शुक्ल पक्ष में ही करिएगा, ठीक है। अब मैं आपको बताऊँगी, मान लीजिए अब आ, ये जो हमारी चौपाइयां हैं ये हमें और किस चीज में हेल्प करती हैं। जैसे जब आप लोग, अगर आप लोग न्यूमरोलॉजी कराते हैं या अपनी पत्री दिखाते हैं तो हमारे को पंडित जी या जो भी आ, कोई है वो हमारे को बहुत सारी Remedies बता देते हैं कि आप ये करो, आपने चिड़िया को दाना डालना है, आपने ये करना है, आपने वो करना है, लेकिन हमारे पास उतना टाइम नहीं होता, ठीक है। या जो लोग बाहर रहते हैं, जैसे मान लीजिए अगर कोई अब्रॉड है, हम लोग Remedies बताते हैं, आप स्ट्रे डॉग्स को खाना डालिए, आप गाय माता को खाना डालिए। अब लेकिन बाहर तो गाय हो आपको ऐसे सड़क पे मिलेगी नहीं, आपको स्ट्रे डॉग्स नहीं मिलते हैं वहाँ पे, तो क्या वो लोग Remedies नहीं कर सकते हैं?
वो लोग कुछ और ना करके सिर्फ और सिर्फ जो चौपाई उनके लिए जिस चीज का सॉल्यूशन वो चाहते हैं उसकी चौपाई वो करेंगे। जो लोग यहाँ पर भी हैं लेकिन उनका स्केड्यूल इतना बिजी रहता है कि उनके पास इतना टाइम नहीं है कि वो सुबह आधा घंटा पहले पाठ पूजा को देंगे, या बाकी अगर कुछ उन्हें बताया गया है कि तुमने अब ये करना है, तुमने वो करना है, वो नहीं कर पा रहा है, तो वो इन चौपाइयों को करेगा। इसको करने के लिए कोई जरूरी नहीं है कि आपको एक जगह पे बैठ के ही करना है, आप चलते फिरते भी कर सकते हैं, ठीक है। एक जगह पे बैठ के करना इसलिए अच्छा होता है, जैसे मैंने आपको बताया कि एक कनेक्टिविटी बनती है। लेकिन आप ये भी कर सकते हैं कि आपने एक बारी तो लगा जो 108 टाइम्स है वो आपने बैठ के कर लिया, और उसके बाद आपको जैसे मैंने बताया आप गाड़ी चला रहे हैं, आप जो भी कर रहे हैं आप उस समय पे कर सकते हैं, ठीक है। एडिक्शन के लिए मैंने बता दिया। अभी मैंने आपको बताया था महावीर विक्रम बजरंगी कुमति निवार सुमति के संगी, ठीक है। और जैसा कि हम लोग जानते हैं कि अ, अगर हमारी लाइफ में जैसे कई बार होता है ना कि हम बीमार हैं लेकिन हमें हमारी प्रॉब्लम डायग्नोज ही नहीं हो रही है। कभी डॉक्टर ये कह देता है कि आपको ये है, उसकी दवाई शुरू हो जाती है, फिर पता चलता है अरे नहीं नहीं ये नहीं है, ये भी खा लिया इससे तो फर्क नहीं पड़ रहा, नहीं, फिर वो कुछ और टेस्ट कराता है, उसमें कुछ और आता है। बहुत बारी ये चीजें होती हैं कि हमारे को सही डायग्नोज कर ही नहीं पाते हैं, ठीक है। या डॉक्टर्स की कमी कह लीजिए, या वो उस समय की सिचुएशन ऐसी है, ठीक। तो उस समय आप कौन सी चौपाई करेंगे जब कभी मतलब हमारे ऊपर दवाई का असर नहीं हो रहा है, हम दवाइयां खा रहे हैं डेली, इतनी महंगी महंगी दवाइयां भी खा ली, डॉक्टर भी बदल लिया, लेकिन किसी दवाई का कोई असर नहीं हो रहा है, ठीक है। दवाई का हम पे असर होए, हमें क्या प्रॉब्लम है वो उस चीज से हम बाहर आए, ठीक है। या तो वो डायग्नोज हो जाए या वो प्रॉब्लम खत्म हो जाए, कुछ भी हो, बस हम ये प्रे कर रहे हैं कि मुझे इस चीज से बाहर निकालो, ठीक है। उसके लिए हम कौन सी चौपाई बोलेंगे? राम रसायन, अ, राम रसायन तुम्हारे पासा, सदा रहो रघुपति के दासा। हम ये चौपाई करेंगे, प्रोसेस सेम वही होगा, संकल्प लेंगे, फिर उसके बाद आप ये चौपाइयां बोलेंगे, फिर आप, अ, जो है इनको डेली चैंट करेंगे। और अगर आप डेली, अ, अपने, अ, हनुमान चालीसा का एटलीस्ट एक बारी पूरी हनुमान चालीसा अगर आप पढ़ लेते हैं तो आप देखेंगे आपके लिए वो बहुत अच्छा आपको लगेगा, आपको अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे, आपकी लाइफ में, अ, जैसे कहते हैं कि प्रोग्रेस आपको होती हुई नजर आएगी, ठीक है। घर में खुशहाली नहीं है, कई बार ये होता है ना कि हमें अपने ही घर के अंदर ऐसे लगता है कि आ, हम अकेले हैं, चाहे हमारे चारों तरफ पूरी फैमिली है हमारी, लेकिन हम अकेले हैं। तो इन सब चीजों से निकलने का रास्ता आपको हनुमान चालीसा में मिल जाता है। बिल्कुल एंजाइटी, सैडनेस, डिप्रेशन, हर तरह की इशू से कैसे आप बाहर निकलेंगे, ये आपको इन जब आप ये क्लास करेंगे आपको हर चौपाई का मतलब बताया जाएगा, कौन सी चौपाई किसके लिए करनी है वो आपको बताया जाएगा। और अब जैसे अगर ये हेल्थ इशू से रिलेटेड ही मैं एक रेमेडी आपको बता रही हूँ, इसे भी आप नोट कर लीजिए। अगर किसी के घर में कोई लगातार बीमार है कि एक प्रॉब्लम हो रही है, वो ठीक होती है, उतने में पता चलता है उसको अब आज वो उसको फीवर था, फीवर ठीक हो गया, अब उसे ये हो गया, वो ठीक हो गया, मतलब किसी एक पर्सन के साथ ही ये प्रॉब्लम बार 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 आ रही है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, हम चार गोमती चक्र लेंगे, गोमती चक्र चार लेंगे हम, ठीक है, बड़े वाले लेंगे, ठीक है, बिल्कुल छोटे छोटे से नहीं लेने, बड़े गोमती चक्र लेके उन्हें गंगा जल और पानी मिलाकर उसमें थोड़ी देर के लिए सोक कर दीजिए अच्छे से उन्हें। उसके बाद हम धो लेंगे, ठीक है। धोने के बाद उनको हम धूप बत्ती जला के या किसी भी तरह से उनको स्मजिंग करके हम उन्हें शुद्ध करेंगे, ठीक है। शुद्ध करने के बाद हम उनके अंदर अफर्मेशन डालेंगे उस इंसान के लिए। मान लीजिए कि सो एंड सो पर्सन जो है वो बीमार है, वो बेड से उठ ही नहीं पाता है, मतलब किसी ना किसी कारण से वो बेड पे ही रहता है, तो हम उसके लिए अफर्मेशन डालेंगे। अफर्मेशन क्या है? हम अपनी रिक्वेस्ट जो है, हम जो चाहते हैं लाइफ में, हम उसे प्रेजेंट टेंस में ईश्वर से मांगते हैं, ठीक है। हम अपनी विश को ईश्वर से मांग रहे हैं, वो अफर्मेशन, ठीक है। तो आप क्या करेंगे, उन चार गोमती चक्र को अच्छे से साफ कर लिया, धूप बत्ती से उसकी उसको स्मज करके प्योर कर लिया, फिर उसे अपने लेफ्ट हैंड में रखेंगे, ठीक है, और राइट हैंड उसके ऊपर इस तरह से घुमाएंगे पांच से सात बारी या सात से ग्यारह बारी, ठीक है। और क्या बोलेंगे, सो एंड सो पर्सन पूरी तरह से हेल्दी है, खुश है, बहुत जल्दी उसकी रिकवरी हो रही है, ठीक है। आप पहले ये बोल दीजिए सो एंड सो पर्सन की बहुत अच्छे से हीलिंग हो रही है, जो मेडिसिन या जो भी चीजें हैं उनका असर उसके ऊपर आ रहा है और वो हेल्दी हो रहा है, ठीक है। एक बार ये आपने ये बोला और फिर उसके बाद आप जब आपके वो पूरा ग्यारह बारी जो आपने घुमाया हाथ, फिर आप क्या बोल रहे हैं, साथ में ही मैनिफेस्ट भी कर रहे हैं कि वो पूरी तरह से हेल्दी है, इतने दिनों के अंदर अंदर वो पूरी तरह से हेल्दी हो गया है, वो आराम से चलता फिरता है, खुश रहता है, ठीक है। ये कहने के बाद आप उसको अपने उन गोमती चक्रों को अपने माथे से लगाएंगे और बोलेंगे हे ईश्वर ऐसा ही हो, ठीक है। क्योंकि हमने उसको पॉजिटिव उसमें प्रेजेंट टेंस में हमने बोला है, इसलिए अब हम ईश्वर से बोल रहे हैं कि जो मैंने, क्योंकि वो चीजें अभी हुई नहीं है लेकिन मैंने उन्हें एडवांस में प्रेजेंट टेंस में बोला है, इसलिए अब मैं भगवान से बोल रही हूँ हे ईश्वर ऐसा ही हो, ठीक है। उसके बाद हम क्या करेंगे, उनको उनके बेड, अपनी उनकी मैट्रेस के नीचे चारों कॉर्नर्स पे लगा देंगे, ठीक है। उनकी मैट्रेस के नीचे, उनके गद्दे के चारों कॉर्नर पे नीचे रख देंगे और एक हफ्ते के बाद उन्हें वापस उठाएंगे। अगर प्रॉब्लम ज्यादा है तो हम हफ्ते के बाद उठाएंगे, अदरवाइज पंद्रह दिन के बाद हम सेम प्रोसेस दोबारा करेंगे, वापस उन्हें निकालेंगे, क्लीन करेंगे, प्योर करेंगे, फिर उसके बाद ये अफर्मेशंस डाल के उनके गद्दे के नीचे वापस रख देंगे। क्लियर? इस तरह से आप जो भी इंसान बेड पे है, बेड रिडन है, वो अपनी प्रॉब्लम से बाहर आ सकेगा, ठीक है।
राधे राधे मैम।
राधे राधे मैम।
मैम एक बार क्लास के बारे में और बता देती हूँ, कुछ लोग जो नए जुड़े हैं जो क्लास के बारे में पूछ रहे हैं।
जी जी।
जी, तो मैम की ये जो क्लास है हनुमान चालीसा एंड Remedies, कि हनुमान चालीसा को एज ए रेमेडी आप अपनी लाइफ में कैसे यूज कर सकते हैं, उसके अंदर जितनी भी चौपाइयाँ होती हैं उसमें से किसी एक भी चौपाई को यूज करके आप अपनी लाइफ में किस तरीके से चेंजेस कर सकते हैं, तो यही चीज मैम आपको सिखाने वाली है। फोर टू फाइव डेज होंगे, डिपेंड अपॉन योर क्वेश्चंस। और इस ये जो क्लास चालू होने वाली है, इस ये कल से ही चालू होने वाली है, एक बजे का टाइम है, four to five days class चलने वाली है। क्लास कंप्लीट होने के बाद आपको इसकी रिकॉर्डिंग भी मिलेगी जो एक साल तक है, इसका आपको एक ई सर्टिफिकेट भी मिलेगा। और ये आप मुझे कनेक्ट कर सकते हैं इस क्लास से कोई इन्फॉर्मेशन चाहने के लिए eight two zero nine six double seven nine seven nine पर आप मुझे कनेक्ट कर सकते हैं। एक बार मैं पेमेंट डिटेल भी शेयर कर देती हूँ आप लोगों के साथ।
अकाउंट डिटेल आपके सामने मेंशन है, आप इसका एक स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। पेटीएम, जीपे, फोन पे पे आप कनेक्ट कर सकते हैं। Eight five two seven one two seven four one nine पर आप पे करके मुझे screenshot eight two zero nine six double seven nine seven पर शेयर कर सकते हैं। इसमें आपके पास स्कैनर भी अवेलेबल है और इसमें आपके पास यूपीआई आईडी भी अवेलेबल है। तो राधे राधे। मैडम एक दो क्वेश्चन आंसर लेके फिर क्लास ओवर करते हैं ना। वैसे आप चैट से सभी क्वेश्चन आंसर कर ही रहे थे, अगर अगर कोई क्लास से रिलेटेड किसी का कोई क्वेश्चन है तो वो हैंड रेज कर सकता है, या पाँच सात मिनट कुछ क्वेश्चन आंसर हो तो वो ले लेते हैं मैडम।
जी
ठीक है, या आप चैट में भी लिख सकते हैं या हैंड रेज कर सकते हैं, अभी हम उस बारे में बात कर लेंगे।
जी जी।
टीना सोनी जी का मैम मैसेज है, मैम गोमती चक्र को माथे पे लगाने के बाद क्या करना है?
माथे पे लगाने के बाद हम ईश्वर से बोलेंगे, हे ईश्वर ऐसा ही हो, ठीक है, क्योंकि हमने उसको प्रेजेंट टेंस में माना है अपनी जो हम चाहते हैं। उसके बाद हम बोलेंगे हे ईश्वर ऐसा ही हो। ये बोलने के बाद हम जो पेशेंट है उसकी मैट्रेस के नीचे, उसके गद्दे के नीचे चारों कॉर्नर्स पे उन गोमती चक्र को रख देंगे, ठीक है। उन गोमती चक्र को रखने के बाद फिर हम अगर प्रॉब्लम को देखेंगे कि अगर बहुत ज्यादा प्रॉब्लम है उनके साथ तो हम उसको एवरी वीक, मतलब अ, हफ-, एक हफ्ते के बाद वापस उन चक्र, गोमती चक्र को निकालेंगे, क्लीन करेंगे, वापस उनको शुद्ध करेंगे। हम शुद्ध करना, धूप बत्ती दिखाना, ठीक है। वो करने के बाद वापस अफर्मेशन डाल के उनके गद्दे के नीचे रख देंगे, ठीक है। तो बहुत जल्दी उनको आराम मिल जाएगा। जॉब के लिए जैसे, अ, बोल रहे हैं कई लोग, अ, मान लीजिए आपको जॉब, अ, नहीं मिल रही है या आपको कोई प्रॉब्लम आ रही है जॉब में, ठीक है, उसके लिए एक बहुत ही सुंदर, अ, लाइनें हैं, वो आप कर सकते हैं। आप उसमें करिए, कवन सो काज कठिन जग माही, जो नहीं कोई तात तुम पाही। कवन सो काज कठिन जग माही, जो नहीं होई तात तुम पाही। हमने सब कुछ हनुमान जी पे छोड़ दिया, ठीक है, और हमने बोला कि आप ही सब कुछ कर सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है जो आप नहीं कर सकते हो। अब ये करना कैसे है आपको, मान लीजिए अब ये नहीं कि आपकी इंटरव्यू कल है और आज आप कर रहे हैं तो आपको ये हो कि नहीं अब अगर मैंने आज किया है तो मेरे को हंड्रेड एंड वन परसेंट रिजल्ट इसका मिलेगा ही मिलेगा। विश्वास पूरा रखिए, ठीक है, मिरेकल्स होते हैं, लेकिन हर चीज को जैसे कहते हैं ना कि खाना पकने में भी थोड़ा सा टाइम लेता है, है ना।
कवन सो काज कठिन जग माही, जो नहीं होई तात तुम पाही। ठीक है, अब ये जब आप करेंगे तो आप देखेंगे कि जब आपने किया, मतलब मान लीजिए कि आपको जॉब नहीं मिल रही है, ठीक है, आप सर्च कर रहे हैं, तो आप ये संकल्प लेके आप इन लाइनों को बोलिए, ठीक है। ये आपको एक रेमेडी की तरह भी मैं आपको बता रही हूँ कि आप इनको चैंट करिए और आप देखिए, मतलब पूरा संकल्प लीजिए इतने दिन के लिए आप ये चैंट कर रहे हैं, और ट्यूसडे से स्टार्ट करिए या सैटरडे से स्टार्ट करिए, और फॉर 21 डेज टू 41 डेज जो भी आपको लगेगा उतने डेज के लिए आप इसे चैंट करिए। और जब आप चैंट करते हैं उसके साथ साथ कुछ भी, कोई भी चौपाई जब आप चैंट कर रहे हैं, कोई भी आप इच्छा रख रहे हैं, उसको मैनिफेस्ट जरूर करिए, ठीक है। मैनिफेस्ट कैसे करना है, उसके लिए सबसे अच्छा टाइम कौन सा होता है, मैं अपने हर क्लास में बताती हूँ। उसके लिए सबसे अच्छा टाइम है अर्ली मॉर्निंग या जब भी आप सो के उठते हैं, ठीक है, क्योंकि उस समय जब हम सो रहे हैं तब हमारा सबकॉन्शियस माइंड एक्टिव होता है, ठीक है। जब हम कच्ची पक्की नींद में होते हैं ना, आधे सोए हैं आधे जागे हैं, तब हमारा सबकॉन्शियस माइंड एक्टिव है। और जब हमारा सबकॉन्शियस माइंड एक्टिव होता है तो हमें जो हम इच्छा रख रहे हैं वो पूरी होने के लिए 99.9% यूनिवर्स हमारे लिए काम करना शुरू कर देता है, 99.9%। तो आप क्या करिए, जब आप सोने जा रहे हैं, ठीक है, अब आपको पता है कि अब आपको कितनी देर में नींद आ जाएगी, आप विजुलाइज करना स्टार्ट करिए। मान लीजिए अगर कोई अपनी शादी के लिए, किसी की शादी नहीं हो रही है, वो विजुलाइज करना स्टार्ट करेगा कि मेरे जैसे कोई रिश्ता आया है, बात हुई, मतलब पूरा जैसे आपकी आँखों के सामने एक आप ही की कोई मूवी चल रही है, आप उसको ऐसे देखें और इसको एक नियम बना लें अपनी लाइफ का। किसी को जॉब नहीं मिल रही है, आप देखेंगे कि आपने अप्लाई करा और आपको कोई कॉल आ गया या आपके पास मेल आ गया और आप उसके लिए चले गए और आपको बहुत अच्छी जॉब है और आपको अपॉइंट कर लिया गया। मतलब आपने जो भी देखना है प्रेजेंट टेंस में देखना है। जब आप ये करेंगे, यकीन मानिए 99.9% आपको उसके रिजल्ट्स मिलेंगे। सिर्फ हमारा, देखिए रोटी तो सब बनाते हैं, क्यों किसी की रोटी में बहुत स्वाद होता है और किसी की रोटी में स्वाद नहीं होता, वो हम सिर्फ खाते हैं।
जब हम दिल से और प्यार से बनाते हैं कोई भी खाना, उस खाने में स्वाद है। आप लंगर खाने जाते हो, आपको वो खाना बड़ा स्वाद लगता है, वही दाल घर में बनी होती है, हम खाते भी नहीं। क्यों? क्योंकि वो श्रद्धा से बना है। जब वो उसको बनाया गया उस समय पे एनर्जीज क्या थी वहाँ, है ना, वो चीजें काम करती हैं। तो ये चीज आपको देखनी है कि कैसे वो चीजें जो हैं, जब हमने कोई चीज बोली है, हम कोई चीज अगर अ, मांग रहे हैं या कुछ अ, चाह रहे हैं, कितनी शिद्दत से हमने उसको चाहा है। ठीक है, वो कहते भी हैं ना, किसी चीज को शिद्दत से चाहोगे तो आ, क्या कायनात भी आपको लाने में लग जाती है। बिल्कुल सही है। तो आप जो भी चौपाई अगर आप करेंगे, उसको अगर आप ऐसे चैंट करते हुए करेंगे तो वो आपके लिए अच्छा होगा। अ, काव्या जी, आप कुछ पूछ रहे हैं? आपका हैंड रेज है।
यस मैम, एक्चुअली मेरे को ये पूछना था कि मेरे बेटे के ना कल से हाफ ईयरली एग्जाम है, तो उसको बहुत एंजाइटी हो रही है।
जी।
वो सुबह से कुछ नहीं खाया, तो आज मैं बड़ी परेशान थी। और मतलब वो बहुत ही एंजाइटी फील कर रहा है, मेरी कुछ भी बात नहीं सुन रहा, मतलब किसी भी तरह से सुबह से समझा रही हूँ, ना पानी पिया ना खाना खाया, तो बहुत मुझे टेंशन हो रही थी उसके।
हम्म। हम्म। देखिए, उसके लिए ना मैं आपको एक रेमेडी बता देती हूँ अभी फिलहाल, ठीक है।
यस मैम।
देखिए, आप एक काम करिए,
हाँ जी।
सी सॉल्ट अगर आपके पास है या सेंधा नमक अगर आपके पास है,
सेंधा नमक है, हाँ।
सेंधा नमक है, अ, डिब्बे में से मत लेना, अगर आपके पास पैकेट है, मतलब अ, जो आप यूज कर रहे हो ऑलरेडी उसमें से मत लेना, अगर आपके पास स- अलग से है या जिस पैकेट में से निकाला होगा वो पैकेट से ले लो, ठीक है।
हाँ जी। Okay okay. Okay. ओके।
वो लेने के बाद उसको अपने अ, हाथ में रख लीजिए और फाइव टू सेवन टाइम्स या पाँच बारी या सात बारी एंटी क्लॉकवाइज उसके ऊपर से घुमा दीजिए, ठीक है।
हाँ।
ये बोलते हुए कि हर तरह के नेगेटिव थॉट्स इसके दिमाग से निकल जाएँ। और अ, ये जब आप करेंगे, मतलब जो भी नेगेटिविटी आप निकालना चाह रहे हैं उससे, आप उसको करेंगे और उसके बाद उसको फ्लश कर देंगे,
हाँ जी। Okay okay. Okay.
ठीक है। आप उसको आज दिन में दो बारी कर दीजिए,
Okay, any time.
किसी भी टाइम कर दीजिए। देखिए, जैसे मैंने आपको बताया वैसे जो जब हम करते हैं शुरुआत करने का टाइम शुक्ल पक्ष होता है, लेकिन अब ये सिचुएशन देखिए, ये सब समझ है कि ये सिचुएशन एक ऐसी सिचुएशन है कि इसके लिए हम वक्त नहीं देखेंगे, ठीक है ना।
हाँ, सिचुएशन थोड़ी वर्स है। हाँ। Yes ma'am. हम्म।
और बच्चे से बोलिए, वो अपना जब रिवाइज करने बैठेगा, ठीक है ना, तो वो क्या बोले, ओम एम क्लीम,
हम्म हम्म। हम्म। ओम हीर, ह्रीम क्लीम।
ओम ओम एम क्लीम,
ओम, ओम हीम क्लीम। ओके।
एम एम ए आई एम, एम,
एम एम।
हाँ जी, ओम एम क्लीम।
यस मैम। हाँ। एम क्लीम।
ये आप सब लोग जान लीजिए।
हाँ।
जब भी देखिए, अगर आप लोग, अ, ये कोर्स करते हैं, मान लीजिए आप लोग भी कुछ पढ़ेंगे, कुछ चीजों को समझेंगे, तो ये आपके लिए भी वर्क करेगा।
हाँ जी। हाँ।
कोई भी इंसान जब कुछ पढ़ने के लिए फोकस चाहता है, चाहता है कि मैं जो चीज सम-, समझने जा रहा हूँ या समझने जा रही हूँ मुझे याद रहे, तो उसके लिए आप डेली ओम एम क्लीम का चैंट करना स्टार्ट कर दीजिए। ये हनुमान चालीसा से अलग मैंने आपको र-, अ, एक रेमेडी के तौर पे आपको मंत्र दिया है।
How many times? How many times?
इसको देखिए, अगर आप hundred and, hundred and eight times जो है ना वो बहुत अच्छा माना जाता है, लेकिन अगर कोई इसको 108 टाइम्स नहीं करना चाहता है तो आप रेंडमली 5 से 10 मिनट तक इसको कर लीजिए, ठीक है।
ओके।
बच्चा छोटा है तो वो नहीं कर पाएगा इतनी बारी, तो आप उसे क्या बोलेंगे कि डेली जब तुम अपनी बुक्स खोलते हो, स्कूल जाके खोल रहे हो या जब तुम घर आके खोल रहे हो, ठीक है, तो तुम अपनी बुक जब खोलोगे तुम 3 बारी बोलोगे ओम एम क्लीम, ओम एम क्लीम, ओम एम क्लीम।
हम्म। ओके। एक्चुअली बच्चा तो बड़ा है, एक्चुअली इलेवेंथ में है ना, वो कुछ सुनने की को- वो उसमें ही नहीं है इस समय, ऐसी कंडीशन है उसकी, वो कुछ भी नहीं सुन रहा मेरी एक भी बात।
कोई बात नहीं, आप उसको ये दीजिए, ठीक है।
ओके।
और, अ, फिर, अ, आप देखिएगा उसको थो-, ये आज, आज आप उसको करिए सॉल्ट से, कल भी करिए, ठीक है, कल उसका एग्जाम है, कल भी करिए,
ओके। यस मैम। ओके। Okay ma'am, thank you, thank you.
ठीक है। वेलकम। आई गेस, अ, अब हम आज का सेशन यहीं पे खत्म करें मैम।
जी मैम।
आप में से जो भी क्लास करना चाहता है वो एनरोल करा सकते हैं, और कल हम 1 बजे इस, अ, मिलेंगे और अपनी ये, अ, बहुत सुंदर सी, अ, एक जो विद्या है वो लेंगे।
यूट्यूब के लिंक के लिए मैम आपको है ना सिर्फ जस्ट है ना यूट्यूब पे टाइप करना है Astro Hemant, सबसे पहले आपको वही चैनल दिखेगा और हेमंत सर का फोटो दिखेगा। जी मैम। और लोन उतारने की जो रेमेडी है इन सब के लिए आप प्लीज क्लास ज्वाइन करें, कल से क्लास स्टार्ट हो रही है, तो जल्द मिलेंगे। राधे राधे।
और, अ, हनुमान चालीसा से अलग Remedies भी, जैसे मैंने अभी आपको एक दो बताई हैं, ऐसे ही क्लास में भी आपको अलग से भी Remedies बताई जाएँगी, ठीक है, वो बोनस है।
जी। जी मैडम, एक बार क्लास का पोस्टर दे, दे दिखा देती हूँ क्योंकि अभी
जी जी जी।
पूजा मैडम आप इसको नोट डाउन कर लो।
ये रहा एनर्जी एक्सचेंज 21111 है। क्लास कल से चालू होने वाली है, 1 बजे होने वाली है। किसी को कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो कनेक्ट कर सकता है 8209677979 पर। आप इसका एक स्क्रीनशॉट ले लें। जी मैम, राधे राधे। आज की क्लास ओवर करते हैं। बहुत बहुत thank you, lots of gratitude ma'am आपको भी, और यहाँ अंत तक बने रहने वाले सभी को भी बहुत सारा थैंक यू, आभार, ग्रेटिट्यूड।
जी जी, thank you, thank you so much everyone. Radhe Radhe.